हेलो दोस्तों, maths with PK में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब दोस्तों? दोस्तों हमारे राजस्थान बोर्ड की क्लास ग्यारह की मैथ चल रही थी, चैप्टर टू हमारा चल रहा था संबंध एवं फलन, रिलेशन एंड फंक्शन। तो उसी पे हम चर्चा करने वाले हैं आज इस वीडियो में। दो पॉइंट हैं, उन दोनों पॉइंटों को हम कवर करेंगे। एक तो वास्तविक फलनों का बीजगणित आपको पॉइंट दिया है और एक दिया है फलनों के प्रकार। फलनों के प्रकार में हम पांच इसमें पॉइंट कवर करने वाले हैं। एक एक फलन, बहु फलन, आच्छादक फलन, अंतर्क्षेपी फलन और एक एक आच्छादक फलन। ये टोटल पांच पॉइंट आपके फलनों के प्रकार में दिए हैं। हालांकि और भी होते हैं लेकिन आपके सिलेबस में इतने दिए हैं, तो इन सभी को हम कवर करने वाले हैं। तो पीछे की वीडियोज आपने नहीं देखे तो ऊपर आई के निशान पे आप क्लिक करके देख लेना और प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी चैप्टर वन चैप्टर टू दोनों की, और सिंगल प्लेलिस्ट भी आपको मिल जाएगी पूरी क्लास ग्यारह मैथ्स की। लेकिन फिलहाल चैप्टर टू हमारा चल रहा था और दसवीं का रिजल्ट आ चुका है। तो अभी दसवीं का जिनका रिजल्ट आया है तो उनको सभी को बहुत बहुत बधाई हो, रिजल्ट अच्छा ही आया होगा। और ग्यारहवीं में होने वाले हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, उनको बता दें कि भाई अगर आप साइंस ले रहे हो, मैथ्स ले रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वास्तविक फलनों के बीजगणित की। ओके, तो बात करते हैं सबसे पहले वास्तविक फलनों के बीजगणित की, एल्जेब्रा ऑफ रियल फंक्शंस। तो एल्जेब्रा ऑफ रियल फंक्शन यानी वास्तविक फलनों का बीजगणित इस टॉपिक में, इस पॉइंट में आपकी बुक में दिया हुआ है कि दो फलनों का योग कैसे करते हैं, उनको घटाते कैसे हैं, गुणा कैसे करते हैं, अदिश राशि से मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, भाग कैसे करते हैं। तो वो सारी चीज़ें इसमें हम सीखने वाले हैं। तो एक साथ ही हम सीखेंगे, बुक में आपको अलग अलग दिया हुआ है, हम एक साथ ही सीखेंगे। तो सबसे पहले हम दो फलन लेते हैं जिनको हमको जोड़ना है, घटाना है। तो एक फलन है एफ, तो एफ है अक्ष से आर में परिभाषित है, और दूसरा फलन हमारा है जी, वो भी अक्ष से आर में परिभाषित है। तो परिभाषित है तो इसको हम एफ अक्ष से दर्शाएंगे, इसके खुले वाक्य को, इसकी खुले वाक्य को जी अक्ष से दर्शाएंगे। क्लियर है? और दोनों क्या है, वास्तविक फलन है, दोनों वास्तविक फलन है। यहां तक सब ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब करते हैं इनका जोड़, कि अगर इन, इनको जोड़ करके एक नया फलन बनाया जाए तो सबसे पहले हम इसमें बात करेंगे जोड़ की। और साथ में आप ये भी ध्यान में रखें कि जो अक्ष है वो उपसमुच्चय है वास्तविक संख्याओं का, जैसे प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय हो गया अक्ष, पूर्णांक हो गया अक्ष, होल नंबर हो गया, पूर्ण संख्या हो गया, इस तरह से। तो सबसे पहले हम यहाँ पर दोनों का योग करके देखते हैं। तो फलनों का योग देखते हैं फर्स्ट नंबर में। तो बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजी है, इसमें कुछ भी हार्ड नहीं है इतना। तो योग करेंगे तो हम एफ प्लस जी फलन आएगा, योग करेंगे तो, तो ये फलन जो होगा ये भी परिभाषित होगा अक्ष से आर में, अगर ये फलन भी परिभाषित है अक्स से आर में, तो एफ प्लस जी के लिए एफ प्लस जी एक्स हम कैसे दर्शाएंगे, वो यहाँ पर देखने वाली बात है। तो एफ प्लस जी एक्स को हम दर्शाएंगे f x plus g x, clear है। यानी कि एफ एक्स हमारे पास पहले से था, जी एक्स हमारे पास पहले से था, तो एफ प्लस जी एक्स हम निकालेंगे तो f x plus g x अलग अलग इन दोनों को जोड़ेंगे। तो मेन जो पॉइंट है हमारा वो यहीं पर यही है कि एफ प्लस जी एक्स निकालना है तो f x plus g x होना चाहिए। और तीनों जो फलन हैं यानी कि एफ जी और एफ प्लस जी, ये सभी एक्स से आर में, यानी कि एक ही समुच्चय से प्रांत और सहप्रांत में परिभाषित होने चाहिए। सेकंड नंबर में बात करें, इन दोनों को घटाने की बात करें तो फलनों को घटाने की बात करते हैं। तो फलनों की घटाने के लिए एफ माइनस जी करेंगे हम, तो वो भी अक्ष से आर में परिभाषित होना चाहिए। तो एफ माइनस जी अक्ष क्या हो जाएगा, पता है आपको, f x minus g x, clear है। जी माइनस एफ निकालेंगे तो जी माइनस यहाँ पर g x minus f x हो जाएगा। और थर्ड नंबर में बात करते हैं इसमें मल्टीप्लाई की, दोनों को अगर गुणा करें, फलनों का गुणा करें, फलनों का गुणा करके एक नया फलन बनाएं यानी कि एफ जी फलन बनाएं, तो एफ जी किससे परिभाषित होगा, अक्ष से आर में होना चाहिए। और साथ में एफ जी एक्स अगर हम निकालें यहाँ पर, तो एफ जी एक्स भी क्या होना चाहिए, एफ एक्स इंटू में जी एक्स, दोनों का मल्टीप्लीकेशन। और भाग की बात करें यानी कि फलनों का भागफल डिवाइड की बात करें तो एफ अपॉन जी आएगा, वो किससे परिभाषित होगा, अक्ष से आर में होना चाहिए। तो f x upon f upon g x, f upon g x यहाँ पर होना चाहिए। तो इसको हम परिभाषित करेंगे f x upon g x. और ऐसा फलन हमने देखा था पहले, परिमेय फलन था, उसकी परिभाषा बिल्कुल ऐसी थी, तो ये परिमेय फलन भी हो जाता है यहाँ पर, क्लियर है। इसमें और कुछ खास नहीं है, एक पॉइंट और दिया हुआ है, वो ये है कि अगर हम कोई अदिश राशि से मल्टीप्लाई करें फलन को, कि f x x tends to R को अदिश राशि, अदिश राशि अल्फा से मल्टीप्लाई करें, अल्फा से गुणा करें, तो क्या होना चाहिए रिजल्ट, बिल्कुल अल्फा एफ होगा, ये एक्स से आर में परिभाषित होगा। तो यहाँ पर अल्फा एफ एक्स की वैल्यू हमें निकालनी है, तो वो क्या होगी, अल्फा इंटू एफ एक्स, सीधी सी बात है, क्लियर है। और ये पूरा फलन होगा, यहाँ पर ध्यान रखें अल्फा पूरा फलन होगा। तो यहाँ पर इतना बस इतना ही था वास्तविक फलनों की बीजगणित में। आपके बुक में एक पॉइंट और दिया हुआ है कि थर्ड में दिया हुआ है, दो, दो फलनों का गुणा करते हैं हम तो इसको बोलते हैं हम बिंदु सहगुणन भी बोलते हैं इसको। ये छोटी सी बात दी हुई है, वैसे कोई खास नहीं है इसमें।
अब हम बात करते हैं फलनों के प्रकार की, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब देखिए फलनों के प्रकार, काइंड्स ऑफ फंक्शन की बात करते हैं तो इसमें सबसे पहले बात आती है एक एक की फलन की। तो एक एक की फलन जो होता है वो क्या होता है, तो एक प्लस एक, एक एक की बना है एक प्लस एक से हिंदी के सबसे, यानी कि एक का एक के साथ में, तो दो का एक के साथ में नहीं होना चाहिए, एक का एक के साथ में संबंध होना चाहिए। जिसे यहाँ पर देखिए डायग्राम से हम समझते हैं ए वन का बी वन के साथ में है और ए टू का बी थ्री के साथ में है। तो बी वन का जो पूर्व प्रतिबिंब होगा वो केवल एक ही होगा, दो नहीं होंगे, यानी कि ए वन और ए टू दोनों के प्रतिबिंब बी वन नहीं हो सकते, अलग अलग होंगे। तो क्या कह रहा है एक एक की फलन में, यदि एफ ए से बी एक फलन है तो एफ एक एक की फलन कहलाता है यदि एफ के अंतर्गत ए के भिन्न भिन्न अवयवों के बी में भिन्न भिन्न प्रतिबिंब है, ए के भिन्न भिन्न अवयवों के बी में भिन्न भिन्न है, यानी कि प्रत्येक का एक एक है। तो ए वन का बी वन के साथ में, ए टू का बी थ्री के साथ में, ए थ्री का बी टू के साथ में, ए फोर का बी फोर के साथ में, ए फाइव का बी फाइव के साथ में। क्लियर है, सभी का एक एक के साथ में। तो ए वन का तो दो के साथ में हो ही नहीं सकता, फलन ही नहीं होगा, लेकिन ए वन और ए टू इन दोनों का बी वन के साथ में हो जाए तब ये एक एक की फलन नहीं होगा, ध्यान रखें। तो हम मैथमेटिक्स में किस तरह से इसको प्रूव करेंगे, तो उसके लिए हम क्या लिखेंगे, अगर एफ ए से बी में एक फलन है और एक एक की फलन है, एक एक की फलन है, तो ये कंडीशन अगर एक एक की फलन होता है तो क्या कंडीशन बनेगी वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए चित्र से डायग्राम से हम समझते हैं कि A one not equals to A two है, तो एफ ए वन भी F A one not equals to F A two होगा। ये कंडीशन एक एक की फलन में बनती है कि A one not equals to A two है, ए वन और ए टू बराबर नहीं है, तो एफ ए वन यानी कि बी वन और बी थ्री भी आपस में बराबर नहीं होंगे। क्लियर है, यानी कि ये भी अलग अलग होंगे, अलग अलग होंगे तभी तो ये एक एक की फलन कहलाएगा। यदि हम इसका उल्टा लें, यानी कि या हम यूं लें कि F A one equals to F A two है, तो A one equals to A two होगा, यानी कि बी वन और बी थ्री अगर बराबर हैं तो ए वन और ए टू आपस में बराबर होंगे। क्लियर है, तो ये कंडीशन बनेगी किसमें, एक एक फलन में। अगर ये बराबर नहीं है, अगर ये बराबर नहीं है तो इधर भी बराबर नहीं होंगे। क्लियर है। अब एक एक फलन में आपको ये नहीं दिया कि A one equals to A two हो तो F A one equals to F A two होगा, तो ये कंडीशन एक एक फलन में नहीं, सारे फलनों में ये कंडीशन लागू होती है। कैसे, जैसे मान लीजिए आपको दे दिया कि एफ एक्स बराबर दे दिया x square plus one. Clear है, जो आपकी बुक में टिप्पणी में दिया हुआ है वही मैं समझा रहा हूँ। बुक में देखना आप टिप्पणी में क्या दिया हुआ है टिप्पणी में ये दिया हुआ है, यहीं पे समझा देता हूँ कि ए वन अगर बराबर है ए टू के तो एफ ए वन बराबर होगा एफ ए टू के। तो ये कंडीशन प्रत्येक फलन में लागू होती है, केवल एक एक ही फलन में नहीं, प्रत्येक फलन में लागू होती है। लेकिन ये दोनों कंडीशन स्पेशल कंडीशन है, वो केवल एक एक ही फलन में ही लागू होती है। मैं आपको समझा देता हूँ एग्जाम्पल से। ये हमने एग्जाम्पल लिया है कि एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर प्लस वन एक फलन है, और फलन क्या है, फलन है जेड से आर में। क्लियर है? तो अगर हम यूं कहें कि एफ ए वन, कि यहाँ पर हम लें कि ए वन बराबर ए टू है इसके, इसमें तो ए वन बराबर ए टू है। ये देखिए ये जो फलन है ये हमारा एक एक ही फलन नहीं है, ये बहु एक फलन है। मैं आपको बता दूंगा किस तरह से है। ए वन बराबर ए टू है तो एफ ए वन बराबर क्या होगा, ए वन का स्क्वायर प्लस वन, और एफ ए टू बराबर यहाँ पर क्या होगा, ए टू का स्क्वायर प्लस वन। समझने की कोशिश करें अब, ए वन बराबर ए टू है, ए वन बराबर है ए टू, तो इस कंडीशन में हम ए वन की जगह ए टू लिखेंगे तो ए टू का स्क्वायर प्लस वन होगा, तो ये भी ए टू का स्क्वायर प्लस वन है, यानी कि एफ ए वन बराबर एफ ए टू आता है। तो ये कंडीशन हर फलन में आती है, ये एक एक ही फलन नहीं है, फिर भी इसमें ये कंडीशन बन रही है, लागू हो रही है कि एफ ए वन बराबर एफ ए टू आ रहा है। अब क्यों नहीं है मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए हम डायग्राम से समझते हैं इसको। ये दो डायग्राम है, ये जेड है और ये आर है। अब जेड में माइनस की संख्याएं भी होती हैं, तो हम माइनस थ्री लेंगे इसमें, तो क्या आएगा, माइनस थ्री का स्क्वायर यानी कि प्लस का नाइन प्लस वन टेन, ये आएगा टेन। और प्लस थ्री लेंगे तब भी क्या आएगा, थ्री का स्क्वायर प्लस वन, तो अगर यहाँ पर प्लस थ्री लेंगे तब भी ये क्या आएगा, टेन ही आएगा, यानी कि दोनों का रिजल्ट दस के साथ में आ रहा है संबंध। तो सिंगल एक ही अवयव के साथ में, यानी कि एक ही प्रतिबिंब है दोनों का, तो एक एक ही फलन तो नहीं है, तो ये कंडीशन प्रत्येक में बन रही है। लेकिन ऊपर वाली जो कंडीशन होती है एफ ए वन बराबर एफ ए टू हो तो ए वन बराबर ए टू, ये किस में बनेगी, केवल और केवल एक एक की फलन में ही बनेगी। यानी कि अगर यहाँ पर दस बराबर दस है तो एक एक के फलन में माइनस तीन और तीन आपस में बराबर होंगे। क्लियर है? अब हम बात करते हैं बहु एकी फलन की, मैनी वन फंक्शन। तो बहु एकी फलन के नाम से पता चल रहा है कि बहुत सारे अवयवों का एक अवयव के साथ में क्या हो, रिलेशन हो, तो वो बहु एकी फलन कहलाएगा। तो एफ ए से बी में परिभाषित फलन बहु एकी फलन कहलाता है यदि ए के दो या दो से अधिक अवयवों का बी में एक प्रतिबिंब है। तो ए के दो या दो से अधिक अवयवों का बी में क्या है, सेम एक प्रतिबिंब है। जैसे यहाँ पर डायग्राम में देखें तो ए वन और ए टू का बी वन के साथ में रिलेशन है, तो एक ही अवयव के साथ में रिलेशन है। ए थ्री का बी के साथ में, बी टू के साथ में है, ए फोर और ए फाइव का बी फोर के साथ में, ये भी सेम है। तो ऐसा फलन कहलाएगा बहु एकी फलन। तो इस कंडीशन में हम मैथमेटिक्स में इसको किस तरह से प्रूव करने के लिए क्या लिखेंगे, मैथमेटिक्स में इसके लिखने का तरीका ये होगा कि अगर A one not equals to A two है, A one not equals to A two है, तो उस कंडीशन में F A one equals to F A two होगा।
यानी कि ए वन और ए टू दोनों बराबर नहीं है तो एफ ए वन बराबर एफ ए टू होगा। और ए वन और ए टू किससे बिलोंग करते हैं यहाँ पर, बिलोंग्स टू ए, यानी कि प्रांत से। क्लियर है, जैसे यहाँ पर हमने देखा, चित्र में भी देखा, दोनों बराबर हैं। ये एफ ए वन और एफ ए टू दोनों ही बी वन है, इसकी वैल्यू, दोनों की वैल्यू बी वन है। तो बस इसमें इतना सा ही है और कुछ नहीं है, तो बहुत ही आसान है ये तो। अब देखिए बात करते हैं हम आच्छादक फलन की, onto function, surjective function. तो आच्छादक का मतलब क्या है, पूरा छाया हुआ, यानी कि बी के जितने भी अवयव हैं उन सभी का पूरा प्रतिबिंब ए में होना चाहिए, कोई भी अवयव बी का खाली नहीं रहना चाहिए, तो वो फलन कहलाएगा आच्छादक फलन। बी के प्रत्येक अवयव का पूरा प्रतिबिंब ए में होना चाहिए। तो एफ ए से बी में परिभाषित फलन आच्छादक फलन कहलाता है यदि बी का प्रत्येक अवयव ए के किसी न किसी अवयव का प्रतिबिंब हो। तो इस कंडीशन में हमारा जो सप्रांत होगा उसमें कोई भी अवयव खाली नहीं होगा, तो सप्रांत और परिसर दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो हम कह सकते हैं डायरेक्टली कि एस, एक, एक ऐसा फंक्शन जिसमें, जिसमें सप्रांत और परिसर दोनों बराबर हों, आच्छादक फलन कहलाएगा। आप मैथमेटिक्स में इसको लिखेंगे कैसे, तो वो आपको ध्यान में रखना है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वही है। यदि बी बिलोंग्स टू बी, यानी कि प्रत्येक जो बी है जो सप्रांत से बिलोंग करती है, तो बी बिलोंग्स टू बी के लिए इसका मतलब होता है there exist, तो विद्यमान होता है ए बिलोंग्स टू ए, यानी कि ए में जो प्रांत हमारा होता है उसमें अवयव ए विद्यमान होगा, ताकि एफ ए बराबर बी, यानी कि हम एफ एक्स में अगर ए रखें तो बी आ जाए। तो कहने का मतलब यही है कि कोई भी अवयव खाली नहीं रहना चाहिए बी का। ए के तो वैसे खाली नहीं होते फलन में, लेकिन बी का भी खाली नहीं रहना चाहिए। क्लियर है? तो ये होगा हमारा आच्छादक फलन। तो इसमें एग्जाम्पल लेने की मेरे ख्याल में आवश्यकता नहीं है, आगे हम पढ़ेंगे, जितने भी आपकी बुक में एग्जाम्पल दिए गए उन सभी को निकालेंगे तब हम उनको अच्छी तरह से समझ लेंगे। तो हम आगे बात करते हैं अगले पॉइंट की। अब बात करते हैं अंतर्क्षेपी फलन की, इनटू फंक्शन। तो परिभाषा इसकी क्या होती है? परिभाषा इसकी होती है एफ ए से बी में एक परिभाषित फलन अंतर्क्षेपी फलन कहलाता है यदि सप्रांत बी में कम से कम एक ऐसा अवयव हो जिसका पूर्व प्रतिबिंब ए में विद्यमान ना हो। देखिए डायग्राम से हम इसको समझते हैं अच्छी तरह से। देखिए डायग्राम यहाँ पर क्या कह रहा है, ए और बी दो समुच्चय हैं, ए से बी में फलन परिभाषित है। तो अंतर्क्षेपी फलन में हमें क्या देखना है कि जो बी में है वो कम से कम एक अवयव ऐसा होना चाहिए जो खाली हो, यानी जिसका किसी के किसी का जिसका कोई भी पूर्व प्रतिबिंब ना हो ए में, तो किसी के साथ में रिलेशन नहीं होगा इसका। जैसे यहाँ पर बी है, बी फोर है, तो बी फोर का किसी के साथ में रिलेशन नहीं है, तो ये हो जाएगा हमारा अंतर्क्षेपी फलन। तो ऐसे और भी हो सकते हैं, बी फाइव भी हो सकता है, बी सिक्स भी हो सकता है, एक से अधिक हो सकते हैं। तो बी में कम से कम एक ऐसा अवयव हो जिसका पूर्व प्रतिबिंब ए में विद्यमान ना हो। तो ए वन का बी वन के साथ में, ए टू का बी टू के साथ में, ए थ्री का ए टू का बी वन के साथ में और ए थ्री का बी टू के साथ में, ए फोर का बी थ्री के साथ में रिलेशन है, लेकिन बी फोर और बी फाइव का यहाँ पर रिलेशन नहीं है, यानी कि पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान नहीं है, तो ये हो जाएगा अंतर्क्षेपी फलन। इसका मतलब ये होगा कि यहाँ पर जो सह प्रांत है वो परिसर के बराबर नहीं होगा। आच्छादक में तो ऐसा हो रहा था ना, आच्छादक में क्या हो रहा था, एफ का जो परिसर है वो सह प्रांत के बराबर हो रहा था, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होगा, यानी कि परिसर नॉट इक्वल्स टू सह प्रांत। क्लियर है। अब बात करते हैं हमारे अगले पॉइंट, पॉइंट नंबर पांच, एक एक की आच्छादक फलन। फलनों के प्रकार में हमारा लास्ट फलन होगा बाइजेक्टिव फंक्शन। तो देखते हैं सबसे पहले इसमें एफ ए से बी में अगर परिभाषित कोई फलन है तो वह फलन एक एक की आच्छादक फलन होगा। इसकी परिभाषा हम देख रहे हैं, यदि वह एक एक ही है, यानी एक तो एक एक ही है और आच्छादक भी है, तो एक एक ही है यानी कि प्रत्येक अवयव का भिन्न भिन्न अवयव का भिन्न भिन्न प्रतिबिंब होना चाहिए, प्रांत के प्रत्येक भिन्न भिन्न अवयव का भिन्न भिन्न प्रतिबिंब होना चाहिए। तो ये तो एक एक की परिभाषा होती है। और आच्छादक की क्या होती है, कोई भी बी का कोई भी अवयव खाली नहीं रहना चाहिए, यानी कि प्रत्येक अवयव का प्रतिबिंब होना चाहिए, पूर्ण प्रतिबिंब होना चाहिए ए में। क्लियर है। तो यहाँ पर हम देखते हैं मैथमेटिक्स में हम इसको किस तरह से लिखेंगे कि एक एक ही हो, अर्थात एफ ए वन बराबर एफ ए टू है तो ए वन बराबर ए टू होना चाहिए। क्लियर है। बी वन बराबर बी टू है यहाँ पर, तो इधर भी ए वन बराबर ए टू ही होना चाहिए, तभी वो एक ही होता है। हमने पढ़ा था एक एक में। आच्छादक की बात करें तो आच्छादक में क्या होता है कि प्रत्येक बी बिलोंग्स टू बी, यानी कि सह प्रांत के अवयव, बी जो है स्मॉल बी वो सह प्रांत का अवयव है, तो बी बिलोंग्स टू बी के लिए there exist A belongs to A, यानी कि बी बिलोंग्स टू बी के लिए विद्यमान होगा ए बिलोंग्स टू ए, यानी कि पूरा प्रतिबिंब विद्यमान होगा प्रत्येक बी के लिए। तो विद्यमान कैसा होगा, ताकि हम एफ ए बराबर यानी कि एफ एक्स में ए रखें तो वैल्यू जो है वो बी में आ जाए, यानी कि इन B one B two B three B four B five इनमें से कोई भी एक अवयव आ जाए। क्लियर है। तो कोई भी अवयव इसमें खाली नहीं रहेगा और कोई भी अवयव जो है दो अवयव प्रांत के उनका सेम प्रतिबिंब नहीं होगा, तो वो कहलाएगा हमारा एक एक की आच्छादक फलन। तो यहाँ पर हमारी ये पॉइंट सारे खत्म हो जाते हैं। एग्जाम्पल हम देखेंगे इनके, लेकिन अगले वीडियो में हम एग्जाम्पल देखेंगे जो हमारी बुक में दिए गए हैं, उन एग्जाम्पल्स को हम क्लियर करेंगे। तो ये हमारा टॉपिक उन्हीं एग्जाम्पल से क्लियर हो जाएगी। जो हमारे पांच हमारे यहाँ पर प्रकार हैं वो सारे के सारे जो हमारे एग्जाम्पल है उन्हीं से क्लियर कर लेंगे, क्योंकि वीडियोस बहुत बड़े हो जाते हैं तो हम अलग अलग बताएंगे एग्जाम्पल तो दिक्कत हो जाएगी फिर, क्योंकि बड़े वीडियोस आप देखते नहीं हो, तो छोटे में अगर समझ में आ रहा है तो फिर क्या दिक्कत है। तो आप पीछे की वीडियोस अगर देखना चाहें तो ऊपर आई के निशान में आप क्लिक करके देख लेना, यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। और चैनल को आप देखें वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, सब्सक्राइबर बढ़ेंगे तभी तो हौसला बढ़ेगा मेरा, अच्छे वीडियोस बनाऊंगा मैं, मेहनत करूंगा वीडियोस पे। और कमेंट करें आपको और कौन से वीडियोस चाहिए, कौन से टॉपिक से चाहिए। लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ में, जो भी हम आपके क्लासमेट हैं उनके साथ में शेयर कीजिए सारी वीडियोज।